ना नवरात्रि का छठा दिन है तो आज रेड कलर पहनते हैं तो इसलिए मैंने रेड पहना है। देखिए मेरी ये सब ना बहुत पुरानी पुरानी साड़ियाँ हैं। ना सभ्या के बर्थ के समय की साड़ी है ये। तो मैं अभी सभ्या के साथ आसपास की माँ देवी जी देखने जा रही हूँ, क्योंकि अब मैं ना कल से तीन दिन तीन दिन ही बचे हम नवरात्रि में तो तीन दिन फिर हम गरबा खेलने जाएँगे। सो फिर मैं जा नहीं पाऊँगी माता जी वगैरह देखने, दर्शन करने सब जगह। तो आस पड़ोस की जितनी है, जहाँ जहाँ पर हम पैदल जा सकते हैं, वहाँ पर मैं और सभ्या भी देख कर आते हैं। क्या सभ्या चली गई है पहले, क्योंकि उसे कन्या भोज में जाना था। कोई आंटी उन्होंने शाम में किया था अभी कन्या भोज तो बस वो वहाँ से आई है तो वो नीचे ही है। कान्हा को मैंने खाना वाना खिला दिया है। तो बस अब मैं जा रही हूँ।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope so आप सब ठीक होंगे। काफ़ी दिनों के बाद आज मैं लॉन्ग वीडियो डाल रही हूँ और हम घर से निकलते से ही पहले गए थे, सबसे पहले बड़े मंदिर के इधर माता जी को देखा, ये जस्ट हमारे घर के पीछे। फिर हम थोड़ा सा आगे गए तो गणेश चौक बोलते हैं हमारे घर के, मतलब पास में वॉकिंग डिस्टेंस पे ही ये सब माता जी थी, वो हम देखने गए थे। तो यहाँ पर ना अभी तक मैंने पहली बार ही ऐसी माता जी हमारे यहाँ पर, मतलब मैंने कभी ना मायके में देखा है ना ससुराल में। यहाँ पर माता जी के जितने नौ स्वरूप होते ना, नौ ही स्वरूप यहाँ पर विराजमान थे। आप देख सकते हैं, मैं एक एक करके आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। बीच में बैठी हुई थी बिल्कुल फिफ्थ नंबर पर मेन जो दुर्गा जी होती हैं, मेन वो सबसे बड़ी मूर्ति थी। बाकी की सभी आसपास चार चार और जो माता जी होती हैं वो सब बैठी हुई थी। काफ़ी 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 अच्छा लगा इसे देखकर, पहली बार क्योंकि ऐसा देखा था। और स्पेशली सभ्या बहुत एक्साइटेड थी यहाँ पर जाकर दर्शन करने के लिए, सो उसको लेकर आना मुझे बहुत ज़रूरी था। हो ही नहीं पा रहा था आना, क्योंकि यार हो इस बार की नवरात्रि ना ऐसे निकल गई कि पता ही नहीं चला कब माता जी का छठवां दिन आ गया, कब छः दिन निकल गए, पता नहीं चला। बस यहाँ पर हम लोगों ने अच्छे से दर्शन किए, सभ्या को सारी माता जी बताई, उनके बारे में बताया। और फिर हमें लगा कि यहाँ पर शायद आरती स्टार्ट होने वाली, बट हम लोग काफ़ी देर तक रुके रहे पर आरती स्टार्ट नहीं हुई थी। तो हमने सोचा चलो यहाँ से आगे चलते हैं, क्योंकि फिर क्या था, सभ्या को और जगह दर्शन कर कर मंदिर भी जाना था। सो एक ही जगह रुक जाते तो फिर वो दर्शन नहीं कर पाती बाकी जगहों पर। सो बस हम लोग आगे गए तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी माता जी बैठी हुई थी। यहाँ पर माता जी के जो तीनों स्वरूप थे, मतलब शिव पार्वती और लक्ष्मी जी, विष्णु जी और ब्रह्मा जी और सरस्वती जी, इन तीनों स्वरूपों में माता जी विराजमान थी। मतलब इस बार जो माता जी यहाँ हमारे यहाँ पर विराजमान हुई थी ना, वो काफ़ी अच्छी और बहुत सुंदर सुंदर थी। सो यहाँ पर हम लोगों को मिल गई थी आरती, तो हम लोगों ने यहाँ पर की आरती और यहीं पर हम लोगों ने प्रसादी वगैरह ली। फिर यहाँ से भी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ गए थे, यहीं पर पहुँच गए थे ना, तभी मम्मी का कॉल आ गया था कि सभ्या को मंदिर भेज दो, मंदिर में भी पूजन स्टार्ट हो गया है, कन्या पूजन। तो बस यहाँ पर हम लोगों ने सोचा कि आरती कंप्लीट कर कर फिर निकलते हैं, क्योंकि उसको उसके पापा लेने आने वाले थे। सो हम लोगों ने बहुत देर तक वेट किया पर वो आई नहीं। आप देख सकते हैं सब गणों के साथ में बैठी हुई थी माता जी और फिर हम लोग पहुँचे थे राजमा चौक जैसे बोलते वहाँ पर भी माता जी काफ़ी अच्छी बैठी हुई थी तो वहाँ हो रहे थे गरबे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी देर गरबा देखा और यहीं से सभ्या चली गई थी फिर। तो यहाँ पर थोड़ी देर मैंने गरबे देखी क्योंकि बच्चे दोनों घर पर नहीं थे और मैं घर जाकर करती ही क्या। फिर उसके आगे थोड़ा सा और आगे की तरफ़ माता जी बैठी हुई थी काली माता तो मैंने यहाँ पर भी दर्शन वर्शन किए और कोई ज़्यादा समय हो नहीं रहा था इस समय। पौने दस दस के लगभग समय था तो मैं चली गई थी नगर पालिका क्योंकि हमारे यहाँ पर नगर पालिका में होते हैं गरबे। तो पहले वहाँ पर मैंने एक दो गरबे इंजॉय किए और तब तक साढ़े दस तक का समय हो गया था, इससे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था। और फिर यहाँ पर कुछ एक्ट चल रहा था मतलब नौ देवियों के स्वरूप बनाए हुए थे और पूरी की जो स्टोरी थी वो यहाँ पर क्रिएट की गई थी। बट ना इतना ही देख पाई मैं और इसके बाद में फिर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी, माइक वगैरह साउंड प्रॉब्लम हो गया था तो फिर वो बंद हो गया था। तो फिर मैंने यहाँ पर बहुत देर तक वेट किया, पर फिर और ज़्यादा लेट हो जाता तो मैं यहाँ से आगे बढ़ी। तो जस्ट हमारे घर के पास ही में एक माता जी और विराजमान थी तो यहाँ पर मैं रुक गई थी क्योंकि दीदी वगैरह रुक भी थे यहाँ पर। तो आज माता जी का असली सोने के आभूषणों से श्रृंगार हुआ था और नोटों से उन्हें सजाया गया था। अब मैं मिल रही हूँ आपसे डायरेक्ट सातवें दिन शाम के समय। तो मैं हो रही थी रेडी क्योंकि आज से मैं जाने वाली थी गरबा करने। तो मैं रेडी होना स्टार्ट हो गई थी और आज वहाँ पर जो थीम थी ना, वो थोड़ा सा राजपूताना ड्रेसअप था वहाँ का, राजपूताना जो पोशाक होती है उसका। तो उस हिसाब से ना थोड़ा सा हैवी मेकअप किया था मैंने। सो थोड़ा मोड़ा मेकअप कर कर मैं हो गई थी पूरा ड्रेसअप वगैरह कर कर रेडी। तो ये देखिए मेरा फाइनल लुक और वैसे मेरे पास है नहीं बट फिर भी मैंने कहीं ना कहीं से बोरो कर कर और वैसा लुक क्रिएट करने की कोशिश की। काफ़ी अच्छा लगा मुझे मुझे शौक़ है इस टाइप की चीज़ें पहनने का और इतना कभी कभी रेडी होने का। तो बस यहाँ से रेडी वेडी होकर हम पहुँच गए थे। टाइम से सात बजे का टाइम था इवेंट का तो वहाँ पर ये इस टाइप का जो गरबा है ना, ये पहली बार ही हो रहा है हमारे यहाँ पर हरदा में। नहीं तो इसके पहले कभी इस टाइप से गरबे होते नहीं थे कि आप बिल्कुल फ्रीली यहाँ पर डांस कर पाओ, यहाँ पर कोई जेंट्स एंट्री नहीं थी, हर कोई एरे गहरे लोग नहीं थे तो आप कंफर्टेबली यहाँ पर डांस कर सकते थे। बच्चे भी खेल पा रहे थे क्योंकि पैक था चारों तरफ़ से और सिक्योरिटी भी काफ़ी अच्छी थी तो बच्चों ने भी खूब जमकर इंजॉय किया। यहाँ पर भी आज नौ देवियों का स्वरूप में मतलब लड़कियाँ तैयार होकर आई थी तो हम लोगों ने बस इनके साथ में फ़ोटोज़ और वीडियोस वगैरह लिए और उसके बाद हो गया था आरती का समय। तो बस उसके बाद फिर हम लोगों ने आरती वगैरह की, आरती इंजॉय की और बाकी सब लोगों का वेट करते इस समय ना ज़्यादा लोग आए नहीं थे, ज़्यादा समय हुआ भी नहीं था, साढ़े सात ही बजा था। पर हम लोग सोचा थोड़ा जल्दी चलते क्योंकि बच्चे ना थोड़ा सा कम भीड़ में अच्छे से खेल पाते इंजॉय कर पाते हैं तो बस वही हुआ।
आरती वगैरह होने के बाद में फिर हो गए थे यहाँ पर घर पे स्टार्ट। तो हम लोगों ने खूब जमकर अपना डांस स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि यार मैं तो वेट ही कर रही थी। वैसे तो ये पाँच दिन के थे, बट मेरे जो पहले के दो दिन थे मतलब पंचमी और छठ मैं नहीं आ पाई थी, क्योंकि मैं हॉस्पिटल की वजह से मुझे बहुत थोड़ी सी थकान वकान सी हो रही थी, बॉडी एक वगैरह हो रहा था इस वजह से। तो अब आप ये सॉन्ग को गैस कीजिए कि हम किस सॉन्ग पर हम सब लोग डांस कर रहे हैं। देखिए हमारे दोनों बच्चे डांस कर रहे हैं, वो जो है येलो वाले ड्रेस में वो मेरी देवरानी है और वो उनका बेटा है। मैं कान्हा को लेकर नहीं आई थी क्योंकि ऑलरेडी उसकी तबीयत एकदम ठीक नहीं थी और उसको ऐसे माहौल में लेकर आना और वो यहाँ पर आकर कोई बैठता तो था है ही नहीं। सॉरी मैं उसे बोलते भी नहीं बन रहा है। बस उसके बाद फिर सब लोग आ गए थे तो फिर ग्रुप गरबा जो होता है वो स्टार्ट हो गया था और इवेंट टाइप से था, फ्री था बिल्कुल, आपको ऐसे कोई बाउंडेशन नहीं थी कि आपको आता है। सब लोग अपना अपना एक ग्रुप बनाकर कर रहे थे, आप किसी भी ग्रुप में घुस जाइए, इससे कोई बाउंडेशन नहीं थी। तो बस जमकर हम लोगों ने किया गरबा। फुल फ़र्स्ट डे तो ना खूब एनर्जी के साथ में किया और वैसे भी इस चीज़ का हम ना वेट ही करते हैं, हमारे यहाँ पर कुछ होता नहीं है। और परिवार की जो मतलब भाभियाँ वगैरह ना हम लोगों की सबकी बात हो गई थी आपस में कि हम सब लोग आज के दिन आएँगे। और एक भाभी है वो वो लेकर आए थे तलवार, तो हम लोगों ने तलवार लेकर भी, जैसे राजपूतों की शान होती ना तलवार, लेडी से भी राजपूत तलवार लेते तो बस तलवार वगैरह लेकर हम लोगों ने भी थोड़ा मोड़ा मटक वटक लिया। और फिर उसके बाद हुआ फाइनली आरती जयकार, मतलब आरती क्या थी, लास्ट चल रहा था, इवेंट ख़त्म होने वाला था, एग्जैक्ट दस बजे बंद हो जाता है। बस इवेंट ख़त्म हुआ, उसके बाद हम लोग पहले गए मंदिर, मंदिर में हम लोगों ने दर्शन वर्शन किए, फिर हम घर आए तो घर पे आते ना तब रास्ते में ये माता जी बीच में पड़ती है, तो वहाँ हम लोगों ने दर्शन वर्शन किए क्योंकि टाइम से पहुँच गए थे, भजन वगैरह चल रहे थे वहाँ पर भी। तो बस इसी के साथ मैं आज का व्लॉग मैं एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।